राजधानी दिल्ली में अपराधियों के खिलाफ दिल्ली पुलिस का धरपकड़ अभियान लगातार जारी है। धरपकड़ अभियान की इसी फहरिस्त में दिल्ली की विजय विहार थाना पुलिस की पेट्रोलिंग स्टाफ ने गश्त के दौरान दो शातिर बदमाश को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने उनके कब्जे से एक देशी पिस्तौल, दो जिंदा कारतूस, एक बटनदार चाकू, दो चोरी की मोटरसाइकिल और एक चोरी का मोबाइल फोन बरामद किया है। साथ ही उनके कब्जे से एक स्कूटी भी जब्त की है। दरअसल रोहिणी में स्नैचिंग और ऑटो लिफ्टिंग की घटनाओं को रोकने और उन पर अंकुश लगाने के लिए एक अभियान के तहत ऑपरेशन पराक्रम चलाया हुआ है। इसी कड़ी में बीते 5 अक्टूबर को शाम के समय विजय विहार थाने में तैनात हेड कांस्टेबल मनोज और कांस्टेबल संजीव ने इलाके में गश्त पर थे। पुलिस टीम की गश्त के दौरान दो संदिग्ध स्कूटी सवारों को उन्होंने देखा। टीम ने उन्हें चेकिंग के लिए रुकने का इशारा किया, लेकिन पुलिस टीम को देखकर स्कूटी सवार वहां से भागने की कोशिश करने लगे, लेकिन सतर्क पुलिस टीम ने उनका पीछा किया और उन्हें दबोच लिया। आरोपियों की पहचान अनिल कुमार उर्फ अंडा और हिमांशु गुप्ता के रूप में हुई। जिले के डीसीपी डॉक्टर गुरिकबाल सिंह सिद्धू ने जानकारी देते हुए बताया कि दोनों विजय विहार थाना इलाके के घोषित बदमाश हैं। पुलिस के मुताबिक एक आरोपी पर 48 मुकदमे तो वहीं दूसरे पर 22 मुकदमे दर्ज हैं। साथ ही पुलिस ने इनकी गिरफ्तारी के बाद चार मामलों को भी सुलझाया है, जिसमें से तीन मामले विजय विहार थाने में ही दर्ज हैं। फिलहाल दोनों आरोपी विजय विहार पुलिस की गिरफ्त में हैं और उनकी गिरफ्तारी से कहीं ना कहीं इलाके में स्नैचिंग और वार लूटपाट की वारदातों पर लगाम जरूर लग सकेगी। फिलहाल पुलिस अब आरोपियों के खिलाफ आगे की विधिक कार्रवाई में जुट गई है। दिल्ली से अपने सहयोगी फिरोज हसन के साथ अजीत कुमार की रिपोर्ट, HAMWATAN TV.